ओके भाई, सो लास्ट क्लास में हम लोगों ने sine two x, cos two x, tan two x, sine three x, cos three x, tan three x से रिलेटेड कुछ बढ़िया क्वेश्चंस किए थे। आज की क्लास में हम और भी बढ़िया क्वेश्चंस करने जा रहे हैं, डबल एंगल ट्रिपल एंगल फॉर्मूलों पे बेस्ड कुछ और बेहतरीन क्वेश्चंस। उसमें से ये पहला क्वेश्चन है आज का हमारा। क्वेश्चन कह रहा है प्रूफ करो कि cos 4x बराबर है one minus eight sine square x cos square x। अब यहाँ पे आपको दिमाग क्या लगाना पड़ेगा बेसिकली कि यहाँ पे cos का 4x दे दिया है, वेयर एज RHS में सिर्फ x x आ रहा है। मतलब बेसिकली करना ये है कि हमको कुछ कन्वर्ट करना पड़ेगा साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर वाले फॉर्मूलों को लगा के। अच्छा, cos 2x के जो फॉर्मूले थे उन cos 2x के फॉर्मूलों में अगर देखा जाए तो एक फॉर्मूला था cos square x minus sine square x, एक फॉर्मूला था two cos square x minus one, एक फॉर्मूला था one minus two sine square x। So these were the three formulas जो हमने पढ़े थे, ठीक। अच्छा जी, अब इस क्वेश्चन को देखिए कैसे कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर क्योंकि साथ साथ आ रहे हैं तो हम क्या करेंगे, ये वाले फॉर्मूले से one minus two sine square x वाले फॉर्मूले से इसको पहले कन्वर्ट करते हैं। सो cos 4x को हम लिख सकते हैं, cos 4x को हम लिख सकते हैं as cos two times of two x। बताओ लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते, यस और no? Two times of two x, cos two इसको पूरे को x मान लो। सो cos 2x का फॉर्मूला क्या होता है, one minus two sine square x। So this can be written as one minus two sine square two x। लिख सकते हैं इसको, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। अच्छा जी, अब यहां पे देखिए साइन स्क्वायर टू एक्स है, तो क्या हम इसको ऐसे भी ले सकते हैं, अगर हमने टू को बाहर किया हम इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं साइन टू एक्स का होल स्क्वायर, ये भी लिख सकते हैं, लिख सकते हैं भाई। क्यों? क्योंकि साइन स्क्वायर टू एक्स बोलो या साइन टू एक्स का होल स्क्वायर बोलो, बात तो एक ही है, राइट। अब साइन टू एक्स की आइडेंटिटी लगा लेते हैं, तो साइन टू एक्स की आइडेंटिटी क्या होती है, two sine x cos x. ये आइडेंटिटी अगर हमने यहां पे लगाई तो one minus four sine x cos x आ जाएगा। हमको चाहिए वन माइनस एट, अच्छा हाँ ओके राइट, तो अभी बाहर स्क्वायर भी है, राइट, ये स्क्वायर भी चल रहा है, बढ़िया। तो अगर ये स्क्वायर भी बढ़िया चल रहा है तो ये हो गया वन माइनस टू, अब इसका स्क्वायर कर दें अगर अंदर तो टू का स्क्वायर हो गया फोर, साइन एक्स का स्क्वायर हो गया sine square x, cos x का स्क्वायर हो गया कॉस स्क्वायर एक्स। अब इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दें, so one minus eight sine square x into cos square x, this is our R H S, hence prove L H S is equals to R H S.
सो बहुत ही सिंपल तरीके से सॉल्व किया। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन क्या आएगा ना कि सर आपने यही वाली आइडेंटिटी लगा दी, बहुत बढ़िया, लेकिन हमें कैसे पता चलेगा कि ऊपर वाली लगानी है, नीचे वाली लगानी है या तीसरी वाली लगानी है? तो ये प्रैक्टिस से पता चलेगा। आप ऊपर वाली आइडेंटिटी में अगर इसको कन्वर्ट करते हो तो ये क्वेश्चन फंस जाएगा अपने आप। कैसे फंस जाएगा देखिए, cos 4x को अगर हमने लिखा तो इसको लिखा cos of two into two x, इस फॉर्मूले से कन्वर्ट किया तो ये हो गया cos square two x minus sine square two x. अब cos square two x को या तो फिर से साइन के टर्म्स में कन्वर्ट कर लो तो यहां से बन सकता है, साइन स्क्वायर टू एक्स को लिख सकते हो आप साइन टू एक्स का होल स्क्वायर, फिर उसको कन्वर्ट करो फिर बन सकता है। सो बेसिकली ये वाली आइडेंटिटी लगाओगे तो यहां से भी हो सकता है बन जाए, हो सकता है अटक जाए। सेकंड वाली आइडेंटिटी से लगाओगे तो उसको साइन के टर्म्स में कन्वर्ट करना ही करना पड़ेगा, क्योंकि जब तक साइन के टर्म्स में कन्वर्ट नहीं करोगे तब तक two sine x cos x वाली आइडेंटिटी नहीं बनेगी। ठीक, तो आप एक बार इसको अपनी तरफ से भी अलग तरीके से ट्राई कीजिएगा। पहली दूसरी तीसरी, तीसरी तो बता दिया, पहली दूसरी आइडेंटिटी से भी सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा और देखिएगा कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। क्योंकि दिमाग में जब क्वेश्चन पेपर में आपका ये क्वेश्चन आएगा तो जरूरी नहीं है कि आपके दिमाग में एक बार में स्ट्राइक कर जाए कि अच्छा तीसरी वाली लगाएंगे, सिंपल सिंपल होता चला जाएगा। तीसरे से बिल्कुल सीधा सीधा होता चला गया, लेकिन फर्स्ट और सेकंड अगर आप लगाओगे तो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, आ उससे भी जाएगा लेकिन थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। तो उसको एक बार उस तरीके से भी सॉल्व करके देखिएगा, इसको नोट कर लीजिए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है sine four x is equals to four sine x cos cube x minus four cos x sine cube x. So जैसे ही आपको यहाँ पे क्यूब क्यूब दिखाई दिया तो आपके मन में ये आ जाना चाहिए अप्रोच कि साइन थ्री एक्स के फॉर्मूले में क्यूब आता है, three sine x minus four cos cube x, cos three x के फॉर्मूले में four cos x minus three sine cube x, इस तरीके की आइडेंटिटीज बनती हैं। सो साइन थ्री एक्स और कॉस थ्री एक्स के टर्म्स में अगर कुछ कुछ आएगा तो काम चलेगा। तो इसको ब्रेक वैसे मत कीजिएगा, sine two x into two नहीं बनेगा वहां पे। तो हमने क्या किया, इसको ब्रेक किया है sine three x plus x, तो साइन एक्स प्लस वाई का फॉर्मूला बन गया which is sine x cos x plus cos three x sine x. अब साइन थ्री एक्स का फॉर्मूला लगा देते हैं, सो ये हो गया three sine x minus four cos cube x into cos x plus sine x into cos three x का फॉर्मूला लगाएंगे तो four cos cube x minus three sine x. So यहां पे अगर इसको मल्टीप्लाई करें अंदर तो ये हो गया three sine x cos x minus four cos to the power four x plus four sine x cos cube x minus three sine square x. कुछ गड़बड़ कर दिया, Four cos cube x minus three cos x, sine x नहीं cos x. सो ये हो जाएगा three sine x cos x minus three sine x cos x, three sine x minus four sine cube x. So इसको मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ से तो ये हो जाएगा, अ, three sine x cos x minus four sine cube x into cos x. अब यहाँ से three sine x cos x minus three sine x cos x cancel out हो गया, कुछ कॉमन ले सकते हैं यहाँ से। अच्छा, तो जो ऊपर दिया था वही आ गया, तो इसको लिख लेते हैं थोड़ा सा, पहले वाले टर्म को पहले लिख लिया, बाद वाले टर्म को four sine x cos cube x minus four sine cube x cos x. So this is equals to your R H S, hence proof. तो जो हमने पता किया था, जो हमने पता कराया था, वो ये सारी चीज़ें यहाँ पे आ गई। So this is how you need to solve this question. Basically identity लगा के sine three x cos three x की, और यहाँ पे हमने डायरेक्टली सॉल्व कर लिया। Please pause the video and note this down. चलिए भाई देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कैसे होगा। Sine x upon one plus cos x is equal to tan x by two. अब देखो यहाँ से आता है नई चीज, नई चीज आपके लिए नहीं है। क्या नहीं है? जैसे हमने अभी डबल एंगल फॉर्मूला पढ़ा था साइन टू एक्स का, which is nothing but two sine x cos x. तो इस डबल एंगल फॉर्मूले में हो क्या रहा है देखिए, जब यहाँ पे एंगल टू टाइम्स है तो यहाँ पे एंगल हाफ हो जा रहा है, दो का आधा एक्स, दो का आधा एक, ठीक। अगर यहाँ पे सिर्फ साइन एक्स है तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, टू साइन एक्स का आधा एक्स बाई टू, कॉस का आधा x by two. So that means जो डबल एंगल फॉर्मूले हैं वो आपके यहाँ पे भी वर्कआउट कर सकते हैं। सिमिलरली जैसे कॉस टू एक्स का फॉर्मूला आपने पढ़ा था, वही कॉस टू एक्स का फॉर्मूला हम कॉस एक्स में भी लगा सकते हैं। तो ये हो जाएगा cos square x by two minus sine square x by two, two cos square x by two minus one, one minus two sine square x by two, one minus tan square x by two upon one plus tan square x by two. So इस तरीके से भी ये एंगल्स यहाँ पे काम कर सकते हैं। Similarly two tan x by two upon one plus tan square x by two. तो ये भी फॉर्मूले आप लिख लीजिए, ये सारे फॉर्मूले अब यहाँ पे काम आने वाले हैं और ये क्वेश्चंस इनसे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं जो अभी तक हमने किए थे उनसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कैसे सॉल्व करेंगे इसको? तो इसके लिए हमने साइन एक्स को देखिए एक्स बाई टू के टर्म्स में आ रहा है यहाँ पे, अब टैन आ रहा है मतलब ऊपर साइन आना चाहिए नीचे कॉस आना चाहिए, तो यहाँ पे हमने इसको लिख लिया two sine x by two Cos x by two upon one plus cos two theta किसके बराबर होता है? टू कॉस स्क्वायर थीटा के बराबर। तो यहाँ पे हो गया two cos square x by two. Two से टू कैंसिल हो गया, एक कॉस से ये कॉस कैंसिल हो गया, साइन अपॉन कॉस क्या होता है? टैन। सो बचा हमारा tan x by two which is our R H S, hence proved. So ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं क्योंकि ये अभी आपको यहाँ पे ऐसे दिख रहे हैं, जब आप डिफरेंशिएशन करेंगे क्लास ट्वेल्थ में, कैलकुलस में जाएंगे तो वहाँ हर क्वेश्चन में यही करना है, हर क्वेश्चन में इसी तरीके से कन्वर्ट करना है, तो वहाँ पे आपको दिक्कत होगी। तो इसलिए वो दिक्कत ना हो, इसलिए अभी से इसको प्रैक्टिस कर लो, तो वो दिक्कत वहाँ पे नहीं होगी, वहाँ ईजी हो जाएगा आपके लिए। Please note this down. कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को देखिए, cos x upon one minus sin x is equal to tan pi by four plus x by two. ये बेहतरीन क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन पे डेफिनेट इंटीग्रेशन का एक क्वेश्चन क्लास ट्वेल्थ में आपको मिलता है, वहां पे आपको इसी तरीके से क्वेश्चन सॉल्व करना होता है। कैसे करेंगे इसको देखिए। सो अगर एल एच एस देखें, cos x दिया है, वन माइनस साइन x दिया है। सो बेसिकली यहाँ पे कुछ ऐसा जुगाड़ लगाना है कि वो x by two में कन्वर्ट हो जाए, क्योंकि tan के साथ x by two दिया है। सो cos two theta का जगह फॉर्मूला है वो अगर हमने लगाए cos square x by two minus sine square x by two, ये फॉर्मूला लगाया। फिर देखिए जुगाड़ देखिए, इस वन की जगह हम लिख सकते हैं sine square x by two plus cos square x by two minus, इस साइन की जगह लिख सकते हैं two sine x by two cos x by two. अब यही सबसे बड़ी यहाँ पे दिक्कत वाली बात है कि इतना दिमाग में कैसे आएगा। आएगा डेफिनेटली, जब आप प्रैक्टिस करना शुरू कर दोगे तो ये सब दिमाग में आने लगेगा। So cos square x by two minus sine square x by two, cos two theta का फॉर्मूला लगाया, वन की जगह आइडेंटिटी लगाई, sine square theta plus cos square theta one के बराबर होता है। एक्स बाई टू में इसलिए कन्वर्ट किया क्योंकि इसके आगे भी ये एक्स बाई टू में ही कन्वर्ट हो रहा है। साइन एक्स को कन्वर्ट किया two sine x by two cos x by two, formula बन गया यहाँ पे a square plus b square minus two a b, ऊपर फॉर्मूला बन गया a square minus b square, तो इसको लिख सकते हैं cos x by two minus sine x by two into cos x by two plus sine x by two total upon sine x by two minus, अब sine x by two minus लिखे तो इसको हमने ऐसे लिख लिया cos x by two minus sine x by two का होल स्क्वायर लिख सकते हैं भाई, क्योंकि a square plus b square minus two a b है तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर लिख लिया। फायदा क्या हुआ यहाँ से, cos x by two minus sine x by two से ये वाला कैंसिल आउट हो गया। अब बचा cos x by two plus sine x by two upon cos x by two minus sine x by two. अब इसको कन्वर्ट करना है किसमें, टैन में। टैन में कैसे कन्वर्ट होगा, अगर हम साइन एक्स बाई टू को कॉस एक्स बाई टू से डिवाइड कर दें तो टैन एक्स बाई टू बन जाएगा। तो हमने क्या किया, डिवाइड किया यहाँ पे numerator and denominator, numerator and denominator by cos x by two. So अगर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में cos x by two से डिवाइड कर दिया जाए, so cos x by two upon cos x by two plus sin x by two upon cos x by two total upon cos x by two upon cos x by two minus sin x by two upon cos x by two. फायदा यहां से ये हुआ, cos से cos cancel हो गया, ये आ गया one plus tan x by two upon one minus tan x by two. अब एक क्वेश्चन मैंने इससे पहले आपको कराया था जहां पे आ रहा था one plus tan x upon one minus tan x. One plus tan x upon one minus tan x को हम इसको लिख सकते हैं, वन को लिख सकते हैं tan pi by four <coughs> sorry plus tan x by two total upon one minus tan pi by four into tan x by two. कैसे? क्योंकि tan pi by four की जो वैल्यू है वो वन के बराबर है, तो one into tan x by two लिखोगे तो tan x by two ही आएगा, राइट। ये किसका फॉर्मूला बन गया? सो ये फॉर्मूला बन गया tan pi by four plus x by two का। tan x plus y का फॉर्मूला होता है tan x plus tan y upon one minus tan x tan y। तो उस फॉर्मेट में हमने कन्वर्ट किया है। This is your R H S, hence proof जो हमको करना था। ये बेहतरीन क्वेश्चन है, इसके आगे स्टार लगा लीजिएगा, ये बढ़िया क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चंस आपको जरूर सॉल्व करने हैं, छोड़ के नहीं जाने। I hope ये क्लियर हो गया होगा आपको, इसको नोट डाउन कर लीजिए। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, find tan pi by eight. Tan pi by eight की वैल्यू कैसे निकाली जाए? तो दिक्कत यहाँ ये है कि पाई बाई एट अगर आप सॉल्व करेंगे तो पाई बाई फोर होता है पैंतालीस डिग्री, पाई बाई एट मतलब पैंतालीस का भी आधा ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव डिग्री की वैल्यू निकालनी है। अब ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव डिग्री की वैल्यू निकालने में आएगी दिक्कत, क्योंकि ये वैल्यू कभी हमने सीखी नहीं है, कभी हमने याद नहीं की है। लेकिन हमको फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू पता है। अगर फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू पता है तो ऐसे ही क्वेश्चन अभी हमने कुछ दिन पहले किया था। हम यहाँ पे क्या करें, tan का फॉर्मूला अगर आपको याद हो, tan टू एक्स किसके बराबर होता है? ये बराबर होता है two tan x upon one minus tan square x होता है। अब यहां पे अगर x की जगह पाई बाई एट रख दें तो ये हो जाएगा two tan two pi by eight is equals to two tan pi by eight upon one minus tan square pi by eight. बोलो हाँ या ना? यस। अब यहां पे अगर टू से इसको कैंसिल कर दें तो ये फोर हो गया। tan pi by four की वैल्यू कितनी होती है? वन। तो ये हो गया one is equals to two tan pi by eight upon one minus tan square pi by eight.
अब इसको आप आर एच एस में ले जाइए, सॉरी एल एच एस में ले जाइए। So 1 minus tan square pi by eight is equals to 2 tan pi by eight. इसको हम थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके ऐसे भी लिख सकते हैं, tan square pi by eight minus 2 tan pi by eight plus 1 is equals to 0। ऐसे भी लिख सकते हैं, सॉरी माइनस वन आएगा यहाँ पे, minus one is equals to 0, ये आ जाएगी यहाँ पे इक्वेशन। अब इस इक्वेशन को अगर आप ध्यान से देखिए, कैसी इक्वेशन दिखाई दे रही है आपको?
Plus होगा। Plus two tan pi.
हाँ, ये प्लस होगा और ये माइनस होगा। तो ये किस तरीके की क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपको दिखाई दे रही है? ये दिखाई दे रही है क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन को आराम से सॉल्व कर सकते हैं। tan pi by eight को अगर आप y मान लीजिए तो ये इक्वेशन हो गई y square plus two y minus one is equals to zero, बन गई इक्वेशन। अब यहाँ पे y क्या है? y tan pi by eight ही तो है। ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन को अपन सॉल्व कर सकते हैं कौन से तरीके से? श्रीधराचार्य फॉर्मूला से। सो श्रीधराचार्य फॉर्मूला लगाएंगे तो y की वैल्यू आ जाएगी minus b plus minus under root b square minus four into a, a one into c minus one upon two into a. So ये हो गया minus two plus minus under root minus minus क्या हो जाएगा प्लस फोर प्लस फोर कितना हो गया eight, so under root eight upon two. ये हो गया minus two plus minus under root eight का मतलब हो गया two root two upon two. इसको अगर कैंसिल आउट कर दे टू से तो ये हो जाएगा minus one plus minus root two. ये वैल्यूज आ रही हैं, दो वैल्यूज किसकी? Y की। Y क्या है? tan pi by eight. अब यहां पे आपको कॉमन सेंस लगाना है वरना एक नंबर कट जाएगा। tan pi by eight, pi by eight कैसा है? एक्यूट एंगल है, जीरो से बड़ा है और पाई बाई टू से छोटा है। भाई साढ़े बाईस डिग्री नब्बे से छोटा है, साढ़े बाईस डिग्री किस क्वाड्रेंट में आएगा? फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगा। फर्स्ट क्वाड्रेंट में सब कैसे होते हैं? पॉजिटिव होते हैं। यहां से जो tan pi by two y की जो वैल्यू आ रही है वो दो वैल्यू आ रही है, एक वैल्यू आ रही है minus one minus root two, एक वैल्यू आ रही है minus one plus root two. अब ये वाली वैल्यू पॉसिबल नहीं है। क्यों पॉसिबल नहीं है? क्योंकि pi by eight will lie in the first quadrant. First quadrant में ये दोनों पूरा नेगेटिव नहीं हो सकता, क्योंकि अगर माइनस कॉमन ले लोगे तो पूरी नेगेटिव वैल्यू है। ये पॉसिबल हो सकता है। तो यहां से tan pi by eight की जो वैल्यू आई वो कितनी आ गई? रूट टू माइनस वन। अब इसको ऐसे लिख लो, रूट टू माइनस वन। सो ये वैल्यू है tan pi by eight की। बेहतरीन क्वेश्चन है। ऐसे ही आपसे sine pi by eight, cos pi by eight की भी वैल्यू पूछ सकता है। आप अपने आप निकाल के इसको ट्राई कीजिएगा, सबकी वैल्यू आप अपने आप यहां से निकाल सकते हैं। ठीक है, इसको कर लीजिए, बेहतरीन क्वेश्चन है।
सो आई होप आपको ये सारे क्वेश्चन जो जो हमने आज किए ये समझ में आ गए होंगे। These are again very important questions. और भी बहुत सारे क्वेश्चंस इस तरीके के हैं जो आपके बुक में हैं, जो शीट्स में हैं, वो क्वेश्चंस भी आप कर सकते हैं प्रैक्टिस के लिए। जितने ज़्यादा ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चंस करेंगे उतना अच्छा है। ट्रिग्नोमेट्री पीछा नहीं छोड़ने वाली है, समुंदर की तरह है, जितना नीचे गोता लगाओगे उतना अच्छा मोती लेके आओगे। तो जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे, जितने ज़्यादा वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस करोगे उतना ही अच्छा है। मेन मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपको कराता जा रहा हूँ। This is Yash Maheshwari signing off. Take care, God bless you all, bye bye, जय हिंद, अपना अपना ख्याल रखिए, बाय।